C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा दो की उर्दू की ध्वनि पुस्तक शहनाई भाग दो।
सबक ग्यारह, सफ़ा नंबर चौंसठ। समझदारी।
वक़ार दूसरी जमात में पढ़ता था। वो पढ़ने में बहुत होशियार था। एक दिन उसने अपने वालिद से पचास रुपए मांगे। उसके वालिद ने पूछा,
बेटा, तुम पचास रुपयों का क्या करोगे?
वक़ार,
अब्बा, मुझे इन रुपयों की ज़रूरत है। मुझे एक कॉपी, एक पेंसिल, एक रबर और एक पेंसिल तराश खरीदना है।
इस सफ़े के आखिर में एक तस्वीर दी गई है, जिसमें वक़ार और उसके अब्बा को बातचीत करते दिखाया गया है।
सफ़ा नंबर पैंसठ। अच्छा ठीक है, मैं कल तुम्हें ये सब चीज़ें खरीद कर दे दूँगा।
वक़ार,
अब्बा, मुझे तो इन चीज़ों की अभी ज़रूरत है। मुझे स्कूल का काम करना है।
वालिद,
लेकिन बेटा, क्या तुम ये सब चीज़ें खुद खरीद लोगे? क्या तुम्हें रुपयों को जोड़ना और घटाना आता है?
वक़ार,
जी हाँ, मुझे रुपयों को जोड़ना और घटाना अच्छी तरह आता है।
वालिद,
अच्छा, जरा ये तो बताओ कि इन रुपयों से तुम ये चीज़ें किस-किस तरह खरीदोगे?
वक़ार,
इन पचास रुपयों से मैं बीस रुपए की एक कॉपी, पाँच रुपए की पेंसिल, पाँच रुपए का रबर और पाँच रुपए का पेंसिल तराश खरीदूँगा।
वालिद,
बेटा, अब जोड़ कर बताओ कि कुल कितने रुपए हुए?
वक़ार, सोचकर।
हम्म, बीस रुपए की कॉपी, पाँच रुपए की पेंसिल, ये हुए पच्चीस रुपए। अब इन पच्चीस रुपयों में पाँच रुपए रबर के जोड़े तो हो गए तीस रुपए। इन तीस रुपयों में पाँच रुपए पेंसिल तराश के जोड़े तो कुल हुए पैंतीस रुपए।
इस सफ़े के दाईं जानिब वक़ार को कॉपी पेंसिल खरीदने के लिए हिसाब लगाते हुए दिखाया गया है।
सफ़ा नंबर छियासठ।
वालिद,
शाबाश बेटा, तुमने बिल्कुल ठीक हिसाब लगाया है। अच्छा तो ये बताओ कि पचास रुपए में से तुमने पैंतीस रुपए का सामान खरीद लिया, अब तुम्हारे पास कितने रुपए बाकी बचे?
वक़ार उंगलियों पर गिनते हुए,
पचास रुपए में से पैंतीस रुपए घटाए तो पंद्रह रुपए बाकी बचे।
वालिद खुश होकर,
तुम्हें तो जोड़ना और घटाना खूब आता है। ये लो पचास रुपए और ये सभी चीज़ें खरीद कर ले आओ।
इस सफ़े के आखिर में एक तस्वीर में वकार को दुकान पर अपना सामान खरीदते हुए दिखाया गया है।
सफ़ा नंबर सड़सठ। मश्क। पढ़िए और समझिए।
होशियार,
समझदार।
पेंसिल तराश।
पेंसिल को छीलने वाला शार्पनर।
इस मश्क के सामने एक छोटी सी तस्वीर में वकार और उसके अब्बू को बातचीत करते हुए दिखाया गया है।
सोचिए और बताइए। एक, वकार ने अपने वालिद से पचास रुपए क्यों मांगे?
दो, वकार को क्या-क्या चीजें खरीदनी थीं?
तीन, सब चीज़ें खरीदने के बाद वकार के पास कितने रुपए बाकी बचे?
चार, बेटे से सही हिसाब सुनकर वालिद ने क्या कहा?
नीचे दिए हुए सामानों की कीमत लिखिए।
एक, कापी, खाली जगह।
दो, पेंसिल खाली जगह।
तीन, रबर, खाली जगह।
चार, पेंसिल तराश खाली जगह। सफ़ा नंबर अड़सठ। खाली जगहों में मुनासिब लफ्ज लिखिए। खूब, पचास, जमात, स्कूल, बाकी।
एक, वकार दूसरी खाली जगह में पढ़ता था।
दो, उसने अपने वालिद से खाली जगह रुपए मांगे।
तीन, मुझे खाली जगह का काम करना है।
चार, अब तुम्हारे पास कितने रुपए खाली जगह बचे?
पाँच, तुम्हें तो जोड़ना और घटाना खाली जगह आता है।
नीचे लिखी बातें किसने कहीं लिखिए।
बेटा, तुम पचास रुपयों का क्या करोगे? खाली जगह।
अब्बा, मुझे इन रुपयों की ज़रूरत है, खाली जगह।
मैं कल तुम्हें ये सब चीजें खरीद कर दे दूंगा। खाली जगह।
मुझे स्कूल का काम करना है, खाली जगह।
अब जोड़कर बताओ कुल कितने रुपए हुए? खाली जगह। असातिज़ा के लिए हिदायात। असातिज़ा बच्चों से जोड़ने और घटाने की सरगर्मियां करवाएं। उनके किसी चीज के खरीदने के तजर्बे को जमात में सुनवाया जाए।
सफ़ा नंबर उनहत्तर। लफ्जों को हिंदसों से मिलाइए।
लफ्ज पचास, दस, पाँच, सौ, बीस।
हिंसा, सौ, बीस, पचास, पाँच, दस। यहाँ मिसाल के तौर पर लफ्ज पचास को हिंसा पचास से मिलाया गया है। नीचे दिए हुए लफ्जों के हरूफ की तादाद उनके सामने लिखिए।
एक खाली जगह। हिसाब खाली जगह। बाकी खाली जगह। ज़रूरत खाली जगह। जमात खाली जगह।
सफ़ा नंबर सत्तर। हिस्सा अल्फ और हिस्सा बे को मिलाकर जुमले मुकम्मल कीजिए और लिखिए।
हिस्सा अल्फ। वकार दूसरी जमात। अब्बा मुझे पचास रुपयों। मुझे स्कूल का। तुम्हें तो जोड़ना और। अब तुम्हारे पास।
हिस्सा बे, काम करना है, घटाना खूब आता है। मैं पढ़ता था, कितने रुपए बाकी बचे, की ज़रूरत है। यहाँ नीचे दी गई खाली जगह में हिस्सा अल्फ और हिस्सा बे से जुमलों को मिलाकर लिखना है।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा दो की उर्दू की ध्वनि पुस्तक शहनाई भाग दो, वाचन स्वर शिमाइला परवेज और परवेज गौहर। तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो, ध्वन्यांकन मयंक कुमार, निर्माण सहायक तनु गुप्ता, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.